नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है junior aided exam history practice set 19 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, नागपुर चलो का आह्वान किस अवसर पर किया गया? तो नागपुर चलो का आह्वान किस अवसर पर किया गया? दांडी यात्रा के अवसर पर, या असहयोग आंदोलन के, या भारत छोड़ो आंदोलन के, या झंडा सत्याग्रह के? तो इसमें राइट आंसर होगा डी, झंडा सत्याग्रह के समय। तो झंडा सत्याग्रह कब हुआ था अगर पूछेगा तो ये हुआ था 1923 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर दो है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य निर्धारित किया गया? इलाहाबाद, बंबई, मद्रास या लाहौर अधिवेशन? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, लाहौर अधिवेशन में। तो लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था और इस कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, और इसी में पहली बार स्वराज, पूर्ण स्वराज का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, नेहरू रिपोर्ट का संबंध है। तो नेहरू रिपोर्ट का क्या संबंध है? मोतीलाल नेहरू से, या जवाहरलाल नेहरू से, या आर के नेहरू से, या बी के नेहरू से? तो नेहरू रिपोर्ट का संबंध है मोतीलाल नेहरू से। तो मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट कब प्रसारित की गई थी? तो ये हुआ था उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर चार है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का उद्देश्य था। तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का क्या उद्देश्य था? पिछड़े वर्गों का उत्थान, या हिंदुओं के उदार मानवीय तत्वों को बढ़ावा देना, या देश की सेवा के लिए समर्पित कार्यकर्ता तैयार करना, या अंग्रेजों के विरुद्ध राष्ट्रीय भावना जागृत करना। तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का मुख्य उद्देश्य था देश की सेवा के लिए समर्पित कार्यकर्ता तैयार करना। सी इसका राइट आंसर होगा। और सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी अगर पूछता है तो 1905 ईस्वी में। किसके द्वारा? तो गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सन उन्नीस सौ सैंतीस में मध्य भारत और बरार में कांग्रेस मंत्रिमंडल बनने पर पहला मुख्यमंत्री कौन बना? दिया है एन वी खरे, रविशंकर शुक्ल, या डी पी मिश्र, या राघवेंद्र राय। इसमें राइट आंसर हो जाएगा A, N V Khare.
क्वेश्चन नंबर छः है, अखिल भारतीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी के समय भारत का गवर्नर जनरल था। तो भारत का गवर्नर जनरल कौन था? दिया है Lord Lytton, Lord Ripon, Lord Dufferin या लॉर्ड कर्जन। इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, लॉर्ड डफरिन था। क्वेश्चन नंबर सात है, स्वराज दल का मुख्य उद्देश्य था। तो स्वराज दल का मुख्य उद्देश्य क्या था? असहयोग को काउंसिलों तक पहुंचाना या पूर्ण स्वराज या स्वशासन यानी होम रूल या हिंसात्मक साधनों से अंग्रेजी शासन का विनाश। तो स्वराज दल का मुख्य उद्देश्य क्या था? इसका मुख्य उद्देश्य था असहयोग को काउंसिलों तक पहुंचाना। क्वेश्चन नंबर आठ है, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना किसने की? दीनबंधु मित्र ने या नारायण मल्हार जोशी ने या एन जी रंगा ने या जवाहरलाल नेहरू ने? तो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना की थी नारायण मल्हार जोशी ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, नारायण मल्हार जोशी ने। कब की थी? 1920 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर नौ है, गदर दल की स्थापना कहाँ हुई थी? तो गदर दल की स्थापना कहाँ हुई थी? बर्लिन में, टोक्यो में, वाशिंगटन में या सैन फ्रांसिस्को में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, सैन फ्रांसिस्को में। 1913 में हुई थी गदर दल की, लाला हरदयाल द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर दस है, मद्य निषेध किसका मुख्य उद्देश्य था? मद्य निषेध किसका मुख्य उद्देश्य था? असहयोग आंदोलन का या सविनय अवज्ञा आंदोलन का या तेलंगाना आंदोलन का या तेभागा आंदोलन का? इसमें राइट आंसर हो जाएगा मद्य निषेध मुख्य किसका उद्देश्य था? सविनय अवज्ञा आंदोलन का। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन अगर पूछता है कब शुरू किया गया था, तो ये 1930 में शुरू किया गया था। महात्मा गांधी ने जो है नमक कर के विरोध में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किए थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सिंधु सभ्यता का एक स्थल लोथल किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में स्थित है सिंधु सभ्यता का एक स्थल है? पंजाब में, गुजरात में, राजस्थान में या हरियाणा में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, गुजरात में। गुजरात में अहमदाबाद में। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन पुरातत्वविद मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित हैं? R D Banerjee, S R Rao या जॉन मार्शल या के एन दीक्षित? इसका राइट आंसर हो जाएगा R D Banerjee. R D Banerjee का मतलब राखाल दास बनर्जी। 1922 में इन्होंने जो है मोहनजोदड़ो की खुदाई का कार्य शुरू कराए थे।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किस धर्म ग्रंथ में है? ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद या मनुस्मृति में? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन विदुषी महिला वैदिक मंत्रों की रचयिता नहीं थी? दिया विश्वारा, अपाला, गार्गी या घोषा। इसका राइट आंसर होगा सी, गार्गी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति की सर्वप्रथम व्याख्या के किस धर्म ग्रंथ में मिलती है? ऋग्वेद में, सामवेद में, अथर्ववेद में या मनुस्मृति में? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सारनाथ के धमेक स्तूप का निर्माण किस शासक ने किया? अशोक ने किया या हर्ष ने या मिनेंडर ने या हर्ष ने? अशोक, कनिष्क, मिनेंडर या हर्ष। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए, अशोक ने। तो सारनाथ में जो धमेक स्तूप है इसका निर्माण किसने कराया था? तो अशोक ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित स्थानों में से बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? कपिलवस्तु में या उरुवेला में या लुम्बिनी वन में या कुशीनगर में? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, लुम्बिनी वन में। तो बुद्ध का जन्म जो है अगर देखा जाए तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व जो है में हुआ था। कपिलवस्तु के ही पास है ये लुम्बिनी नामक जो राजकीय उपवन है वहाँ पर इनका जन्म हुआ था गौतम बुद्ध का पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, लुम्बिनी वन। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से पहले जैन तीर्थकर कौन माने जाते हैं? पार्श्वनाथ, नेमिनाथ, ऋषभदेव या वर्धमान। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए, ऋषभदेव प्रथम जैन तीर्थकर थे। अगर टोटल देखा जाए तो टोटल चौबीस जैन तीर्थकर हुए हैं, जिसमें प्रथम ऋषभदेव और अंतिम थे आपके महावीर यानी वर्धमान, यहाँ डी है ऑप्शन में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, प्रथम बौद्ध महासभा किसके काल में हुई थी? अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार या अशोक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, अजातशत्रु। क्वेश्चन नंबर बीस है, आत्मा के आवागमन की परिकल्पना निम्नलिखित में से सर्वप्रथम कहाँ मिलती है? ऋग्वेद में मिलती है या उपनिषद में या भगवत गीता में या रामायण में? तो आत्मा के आवागमन की परिकल्पना सर्वप्रथम मिलती है कहाँ पर? ये मिलती है ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, ऋग्वेद में वर्णित सबसे सामान्य अपराध निम्नलिखित में से क्या था? अपहरण, पशुओं की चोरी, डकैती या हत्या। इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी, पशुओं की चोरी। क्वेश्चन नंबर 22 है, वैदिक काल की सबसे, वैदिक काल की सबसे सामान्य शासन व्यवस्था क्या थी? गणतंत्र थी या राजतंत्र या कुलीन तंत्र या प्रजातंत्र? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, राजतंत्र। क्वेश्चन नंबर 23 है, चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के एशिया माइनर के किस अभिलेख में वैदिक देवताओं का उल्लेख है? बोगजगोई या सिलिसिया या हट्टी या यूक्रेटाइट्स? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए, बोगजकोई में। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्नलिखित में से कौन सा वेद कर्म कांडों में विशेष रूप से संबंधित है? दिया है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यजुर्वेद, कर्मकांडों से विशेष रूप से संबंधित है ये। क्वेश्चन नंबर 25 है, ऋग्वेद संहिता के मंत्रों का एक चौथाई निम्नलिखित में से किस देवता को समर्पित है? रुद्र को, अग्नि को, इंद्र को या मरुत को? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इंद्र को। 250 सूक्त मिलते हैं इंद्र को, जो सबसे अधिक हैं। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, अशोक का प्रसिद्ध स्तंभ जो प्रारंभ में कौशाम्बी में स्थित था, प्रयाग में किस शासक द्वारा लाया गया? कनिष्क, समुद्रगुप्त, फिरोज शाह तुगलक या अकबर द्वारा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अकबर द्वारा। क्वेश्चन नंबर 27 है, अपने पिता बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने किस क्षेत्र में विद्रोह का दमन किया था? तक्षशिला, मध्य प्रदेश, दक्षिणापथ या प्राच्य? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, तक्षशिला में। क्वेश्चन नंबर 28 है, मौर्य काल का मानक सिक्का क्या था? निष्क था या मास्क या कृष्ण या पण? तो मौर्य काल का जो मानक सिक्का था वो था पण। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, पण। तो पण जो है मौर्य काल का मानक सिक्का था, जो मौर्य काल में विनिमय का ये यही जो है सर्वप्रचलित माध्यम भी था। क्वेश्चन नंबर 29 है, कुषाण काल में किन देशों में भारत का सबसे अधिक व्यापार संबंध था? रोमन साम्राज्य, चीन, दक्षिण पूर्व एशिया के देश, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, रोमन साम्राज्य। क्वेश्चन नंबर 30 है और अंतिम क्वेश्चन है, इरिथ्रियन समुद्र का पेरिप्लस का लेखक कौन माना जाता है? स्ट्रेबो या अलेक्जेंड्रिया का अज्ञात नामधारी समुद्री व्यापारी या मेगास्थनीज या प्लूटार्क? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी अलेक्जेंड्रिया का अज्ञात नामधारी समुद्री व्यापारी था ये। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।